दोस्तो आज मंडे नाइट रो में अमेरिकन नाइट मेर कोडी रूट्स ने अपना सोकिंग रिटन कर लिया और दोस्तो कोडी रूट्स से यहाँ पर कोडी ग्रेप से सवाल करते हैं क्यूंकि कोडी रूट्स विया सेटलाइट अपना इंट्रिव्यू देते हैं मंडे नाइ कहते हैं कि जहाँ पर उन्होंने लेफ्ट करा था वहां से वो शुरू करेंगे और उन्होंने कहा कि सैथ रोलिंज के साथ वो अपना फोर्थ मेच रसल नहीं करने वाले क्यूंकि फिलाल उनके रडार में यह मेच नहीं है अगर सैथ रोलिंज फोर्थ मेच की डिमांड करते ह तो Cody Roots Seth Rollins के साथ 4th मेच Russell नहीं करेंगे इसके साथ Cody Roots ने अपने रिटन के बाद कुछ हासिल करने के बारे में कहा कि अगर उन्हें आप पर चुनरी मिली है तो वो उसे हासिल करेंगे और दोस्तों यहाँ पर Cody Roots ने टीज कर दिया कि वो ट्राइवल चीफ रोमन रेंग्स क स्वीट करेंगे उनसे टाइटल जीतेंगे और दोस्तों प्लेन फिलाल यह है कि रसल में या 39 की नाइट वन या फिर नाइट टू में Cody Roots को Championship मेंच मिलेगा और दोस्तों Royal Rumble में Cody Roots अपना फाइनल रिटन कर लेंगे तो Cody Roots मेंस Royal Rumble 2023 जीतेंगे और उसके बाद दोस्तों Cody Roots रोमन रेंग्स को चैलेंज करेंगे और दोस्तों Cody Roots ने यहाँ पर एक तरह से टीज करा है कि वो अपनी आप पर चुनरी का पूरा इस्तमाल करेंगे पूरा यूज करेंगे और अपनी आप पर चुनरी हासिल करेंगे डेवल लोई चैंपिंशिप को जीत करें ऐसा कुछ Cody Roots ने टीज करा है बाकी दोस्तों Seth Rollins के साथ अपने 4th मेच को Cody Roots ने डिनाइड कर दिया है तो देखना होगा जब फिजिकली तोर पर Cody Roots Monday Night Row में या फिर Royal Rumble में अपना रिटन करते हैं तो क्या Seth Rollins Cody Roots को 4th मेच के लिए चैलेंज करते हैं या फिर नहीं वैसे आप लोग Cody Roots एंड Seth Rollins के बीच वन मोर मेच देखना चाते हो या नहीं जल्दी से कोमेंट कर दो एंड क्या आपको लगता है कि Cody Roots रोमन रेंग्स को बीट कर पाएंगे या नहीं ये भी प्रेडिक्शन जरूर करना कोमेंट करके बकि दोस्तों आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ लेटेस्ट एंड फ्रेस अपडेट्स की साथ इस वीडियो को लाइक कर देना एंड चेनल को सब्सक्राइब कर लेना मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुडबाए